Niotron का नया अपडेट आ चुका है। क्या है वो अपडेट, उसी के बारे में हम आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। Namaste Doston, मेरा नाम है देवेंद्र और अगर आपको अर्निंग एप्लीकेशन की एआई, न्यूज की एआई, ई कॉमर्स की एआई, जॉब की एआई चाहिए होगी तो वो आपको मिलेगी AiaStore dot shop के ऊपर। और अगर आप भी एआई डेवलपर हो और अगर आपको भी आपकी एआई पब्लिश करनी होगी तो आपको कर सकते हो। यहाँ पे आपको कोई भी विड्रॉ लिमिट नहीं है और उसके साथ साथ कोई भी विड्रॉ चार्जेस नहीं है। क्रिएटर को अभी के लिए एक रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है, बाद में मुझे पता नहीं। So don't miss this opportunity. Without any do let's start today's video. So so, अभी मैंने यहाँ पे Niotron के अपडेट का जो रिलीज नोट है वो ओपन कर लिया है। सो बेसिकली ये जो अपडेट है वो बीटा वर्जन के लिए है। सो, अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ऑन नाइन्थ अगस्त। माइट भी अभी ये वाली सारी चीजें Niotron के मेन बिल्डर के ऊपर भी रोल आउट हुई होगी। सो, अभी जानते हैं कि क्या बेसिकली ये अपडेट है। तो मेजर चेंजेस क्या है। So this is the version 4.2। So यहाँ पे सबसे बड़ा चेंजेस इन्होंने डाला है कि added support for API level 34। मतलब क्या है कि पहले आपका एप्लीकेशन एंड्रॉइड 14 के डिवाइस के साथ कंपेटेबल नहीं था। सो, अभी इस अपडेट से आपका एप्लीकेशन एंड्रॉइड 14 के डिवाइस के साथ भी कंपेटेबल होगा। फिर बाद में यहाँ पे नेक्स्ट उन्होंने कुछ बग फिक्सेस किए, उसी के बारे में हम जानते हैं। सो पहला बग फिक्स किया उन्होंने कि प्रोजेक्ट रीनेमिंग इशू। ओके, पहले क्या होता था ना, यूजर्स को प्रोजेक्ट को जब वो रीनेम करते थे सो वहाँ पे उन्हें कुछ एरर मिलते थे, वही एरर उन्होंने यहाँ पे फिक्स किए हुए। सो फिर बाद में नेक्स्ट बग उन्होंने फिक्स किया है कि resolve Google AIB integration crashes. Okay, मतलब क्या है कि आपका एप्लीकेशन अनएक्सपेक्टेडली टर्मिनेट होता था because of Google AIB integration. So ये भी चीज इन्होंने अभी फिक्स की हुई है। फिर बाद में यहाँ पे आती चीज fix undefined error related to the deleted blocks. पहले क्या होता था ना, जब आप ब्लॉक्स को डिलीट करते थे सो वहां पे एक अनएक्सपेक्टेड एरर आता था। सो वो भी चीज इन्होंने यहाँ पे अभी फिक्स कर ली है। फिर बाद में यहाँ पे नेक्स्ट इश्यू है कि fixed Unity ad integration errors. मतलब जो यूनिटी एड लेट इनिशियलाइज होती थी तो उसको अभी उन्होंने यहाँ पे फिक्स किया है। इससे इससे क्या होगा ना कि आपका ऐप का यूजर एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा और आपकी एड भी फास्टली लोड होगी और डिस्प्ले होगी। Then next update is fix one signal initialization error. मतलब जब भी यूजर आपका एप्लीकेशन ओपन करता था तब आपके जो वन सिग्नल के सर्विस थे वो लेट ओपन होते थे। ओके, सो वो चीज इन्होंने यहाँ पे अभी फिक्स कर ली है इस वाले अपडेट के अंदर। सो फिर बाद में यहाँ पे नेक्स्ट चीज है कि एप्लीकेशन की साइज। आपको पता ही होगा कि Niotron का प्रीमियम है, वहां पे आपको और एक ऑप्शन मिलता है कि आपके एप्लीकेशन की साइज आप बढ़ा के ले सकते हो। आपके एप्लीकेशन की साइज रॉन्गली कैलकुलेट की जाती थी, सो वो अभी से नहीं होगी, वो भी फिक्स कर लिए उन्होंने। सो, अभी हम बात करते हैं अपडेट 4.2.1 के बारे में। सो, यहाँ पे देखो क्या किया उन्होंने कि उन्होंने लाइब्रेरी मैनेजर को ऐड किया हुआ है। अगर आप Niotron का बिल्डर ओपन करोगे, यहाँ पे आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सारे लाइब्रेरी देखने के लिए मिलेगी और उसके साथ साथ आपको उसका वर्जन भी यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। फिर बाद में यहाँ पे उन्होंने कुछ बग फिक्सेस किए। सो यहाँ पे पहला बग्स उन्होंने फिक्स किया है जो यूनिटी रिवार्ड एड्स के तरफ से था, वो था initialize SDK block. Unity reward ads का जो ब्लॉक्स पार्ट था उसके अंदर इनिशियलाइज एसडीके के ब्लॉक को रिमूव करके उन्होंने यूनिटी एड्स के लिए एक कोर कंपोनेंट बनाया हुआ है। फिर बाद में जो एडोजी का एसडीके था वो भी अपडेट किया हुआ है, एडजॉय या एडजॉय क्या आप बोलते हो। फिर बाद में यहाँ पे जो कंपोनेंट के ऊपर वो भी यहाँ पे फिक्स किया हुआ है और उसके साथ साथ उन्होंने सिक्स डेज अगो भी कुछ बग फिक्स किए हुए उसका भी यहाँ पे अपडेट आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देखो हम चेंजेस के बारे में बात करेंगे। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे मेन यहाँ पे बग फिक्स उन्होंने किया था कि एक्सपोर्टेड के इशू, कई यूजर को रिसीवर एक्सपोर्टेड का इशू आता था, सो वो भी इशू उन्होंने यहाँ पे फिक्स किया हुआ है। और बैच कंपोनेंट के अंदर क्या था ना कि एंकर व्यू के ऊपर बैच नहीं डिस्प्ले होता था। ओके, सो अभी ये भी उन्होंने फिक्स किया हुआ है, वेरी गुड। फिर बाद में एडोब और स्टार्टअप के कंपोनेंट से क्या होता था, आपका एप्लीकेशन क्रैश होता था, सो अभी वो भी नहीं होगा। और उसके साथ साथ एप्लीकेशन का बिल्ड एरर था वो भी फिक्स हुआ है। और और यहाँ पे सेकंड बग्स था कि error popup dragging component, okay, ये भी उन्होंने फिक्स किया हुआ है। फिर उसके बाद उन्होंने क्या चेंज किया है कि उन्होंने version name and version code का जो ब्लॉक उन्होंने रिमूव किया है वो फिर से डाला हुआ है। और उसके साथ साथ साइड बार कंपोनेंट के अंदर डायरेक्शन को भी ऐड किया हुआ है और उसके साथ साथ जो मटेरियल फॉन्ट्स थे उसको भी अपडेट किया हुआ है। तीन दिन पहले भी उनका एक अपडेट आया था, वो था अपडेट 4.3.1। और 4.3.1 में क्या है कि जो एग्जिस्टिंग फीचर्स थे उसमें जो बग्स आते थे वो उन्होंने फिक्स किए हुए, same for update 4.4। सो वहां पे उन्होंने देखो क्या किया है कि added support for A A R libraries in extension. और उसके साथ साथ इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू फिक्स किया हुआ है जिसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाई थी कि पहले क्या होता था ना कि अगर आप एप्लीकेशन को लैंडस्केप में डालते हो तो क्या होता था कि अगर लैंडस्केप में स्क्रीन स्विच होती थी ना तो ऑटोमेटिकली पोर्ट्रेट में जाती थी। सो, वही चीज उन्होंने यहाँ पे फिक्स की हुई है। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा होगा तो आप मेरा वो वाला वीडियो देख सकते हो, यहाँ पे I card के ऊपर मैं उसका वीडियो दे दूंगा। और उसके साथ साथ इन्होंने अभी रिसेंटली थ्री डेज अगो और एक वर्जन उन्होंने लॉन्च किया 4.4.1 के अंदर उन्होंने क्या किया कि fix an issue with Google Map component. So Google Map component के साथ इशू आता था, जब भी ऐप आप एक्सपोर्ट करते थे तो आपको एरर मिलता था। सो वही इशू उन्होंने यहाँ पे फिक्स किया है। So some apps would not compile when using the Google Maps component. Yes, ये इशू मेरे को भी फेस हो रहा था उसके ऊपर। मतलब क्या होता था कि आपका एप्लीकेशन के अंदर अगर गूगल मैप का कंपोनेंट रहेगा और अगर आप उसको एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपको वहाँ पे कुछ ना कुछ तो एरर एक्सपोर्टेड इशू मिलेगा। ओके, सो आपको क्या करना है अभी के लिए बीटा वर्जन के ऊपर आप टेस्ट करो, एआई को इंपोर्ट करके उसको एक्सपोर्ट करो। तो ये था कुछ अपडेट Niotron का। I hope आपको कुछ वैल्यू इस वीडियो से मिली होगी। अगर वैल्यू मिली होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और उसके साथ साथ अगर आपको अर्निंग एप्लीकेशन कैसे बनाना है ऑन the Niotron वो जानना है तो आप ये वाला वीडियो देखिए। Till then be happy, keep coding.